दोस्तों WhatsApp में हम broadcast list बनाते हैं, जैसे कि थ्री डॉट में जाएंगे और यहाँ पे न्यू broadcast list पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे नंबर ऐड करते हो। लेकिन दोस्तों जितने भी नंबर आपने यहाँ पे ऐड करके रखे हुए हैं ना, उनको आपको अगर आप कोई भी मैसेज करते हो तो ब्रॉडकास्ट जो है मैसेज डिलीवर नहीं कर पाता। तो इसके लिए कुछ कंडीशंस WhatsApp ने तय करके रखी है कि आपका नंबर अगर उनके मोबाइल में सेव है तभी ये काम कर पाएगा। लेकिन दोस्तों कुछ रिसेंटली ऐसे ग्लिच आ चुके हैं कि आपका नंबर उनके मोबाइल में सेव है फिर भी आपका जो ब्रॉडकास्ट का जो मैसेज है वो वहाँ पर डिलीवर नहीं हो रहा है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे एक ट्रिक दिखाऊंगा कि उस ट्रिक की मदद से अगर आपका नंबर सामने वाले के मोबाइल में सेव नहीं है फिर भी आपके ब्रॉडकास्ट के मैसेज दोस्तों उसको डिलीवर्ड हो ही जाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार की ट्रिक करने के लिए मैं आपको सबसे पहले सजेस्ट करूंगा कि ये जो ट्रिक है ये नॉर्मल जो हमारा WhatsApp है इसमें आप ट्राई करोगे तो नहीं चलेगा। ठीक है, जो नॉर्मल हमारा हमारा यहाँ पे जो प्ले स्टोर से मिलने वाला जो WhatsApp है ना, उससे ये ट्रिक नहीं काम करेगी। आपको GB WhatsApp जो है इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। कुछ इस प्रकार से GB WhatsApp होगा। दोस्तों यहाँ पे आपको थ्री डॉट मिलेंगे, थ्री डॉट में जाइए और यहाँ पे मास मैसेज सेंडर के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको चले जाना है। तो आप ढाई सौ बंदों की यहाँ पे एक broadcast list बना सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे ग्रुप की broadcast list बनाई हुई है। अगर आप broadcast list में बंदों को ऐड करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको सेटिंग कुछ आ, कुछ सेटिंग जो है उनको आपको यहाँ पे एनेबल करके रखना है। जैसे कि थ्री डॉट में जाएंगे, जीबी सेटिंग में जाएंगे और जीबी सेटिंग में दोस्तों यहाँ पे आपको एक यूनिवर्सल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, उसके बाद फिर से सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे इंक्रीज फॉरवर्ड लिमिट जो है वो यहाँ पे जो 250 इतना है उसको आपको एनेबल करना है। ठीक है, तभी आप यहाँ पे 250 बंदों की एक broadcast list जो है मास मैसेज सेंडर के नाम से बना सकते हो। फिर से थ्री डॉट में जाएंगे, मास मैसेज सेंडर में जाएंगे, यहाँ पे एक प्लस का साइन दिख रहा है उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका जो भी डिस्क्रिप्शन है, ठीक है, वो आप यहाँ पे डाल दीजिए माई बी डी इस प्रकार से, और यहाँ पे टैप टू सिलेक्ट पे क्लिक कर लेना है। अब टैप टू सिलेक्ट पे क्लिक करने के बाद जो भी नंबर आपने सेव करके रखे हुए हैं उनको यहाँ पे 250 बंदों को आप यहाँ पे इस broadcast list में ऐड करोगे कि जिसकी मदद से आपका नंबर सामने वाले के मोबाइल में सेव न होते हुए भी आपका ब्रॉडकास्ट का मैसेज दोस्तों उनको डिलीवर्ड हो जाएगा। ठीक है, तो WhatsApp की ये जो यहाँ पे रूल्स हैं उस रूल्स को ये जो GB WhatsApp की जो मास मैसेज सेंडर ये जो ऑप्शन है वो यहाँ पे फॉलो नहीं करता। वो आपको वहाँ यहाँ पे ढाई सौ बंदों को पर्सनली मैसेज करेगा, पर्सनली मैसेज करेगा। यहाँ पे आपका नंबर उनके मोबाइल में सेव है कि नहीं इसकी देखने की भी कोई ज़रूरत नहीं। मैं आपको यहाँ पे आ, कुछ नंबर जो है दोस्तों यहाँ पे ऐड करके दिखाता हूँ। ठीक है, मेरे ग्रुप्स है यहाँ पे, इन ग्रुप्स को मैं सबसे पहले तो क्या कर लेता हूँ, यहाँ पे सबसे नीचे नंबर होंगे उन नंबरों को मैं ले लेता हूँ। तो दोस्तों लेकिन एक बात की आपको यहाँ पे ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि आपको इस ब्रॉडकास्ट का आप एक या दो ब्रॉडकास्ट का इस्तेमाल कीजिए। आप बहुत ज़्यादा अगर ब्रॉडकास्ट इसमें बना लेते हो और आप इससे मैसेज करोगे तो अगर आपका नंबर सामने वाले के मोबाइल में सेव नहीं है तो आपका नंबर बैन होने के चांसेस बस दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। ठीक है, कुछ इस प्रकार से मैंने ब्रॉडकास्ट यहाँ पे बना के रखी है। देखिए मैं यहाँ पे ब्रॉडकास्ट बना रहा हूँ। ओके, इस प्रकार से, और यहाँ पे मैं सेव पे क्लिक करूँगा। अब इनको दोस्तों मुझे जो भी अगर मैसेज करना है, बाद में करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे सिंपली ऐसा बैक आ जाऊँगा। ऐसा हमारा WhatsApp रहेगा, ठीक है। हम फिर से WhatsApp में जाएंगे, हमें बाद में इनको मैसेज करना होगा, थ्री डॉट में जाएंगे, मास मैसेज सेंटर में जाएंगे और लास्ट में हमारी इस प्रकार की एक ब्रॉडकास्ट होगी, ठीक है। हम देखते हैं कहाँ पे है। हमने यहाँ पे इसको नाम भी दिया था माई बी डी इस प्रकार से। देखिए यहाँ पे माई बी डी इस प्रकार से आ चुका है और यहाँ पे हम हाई इस प्रकार से मैसेज करेंगे और ये मैसेज सेंडिंग मैसेज, यानी कि जितने भी मेंबर्स हमने यहाँ पे लेके रखे हुए हैं उन सबको ये पर्सनली मैसेज कर रहा है। मुझे इन सभी बंदों को देखिए मैसेज सेंड हो चुका है। मैं आपको पीछे आकर दिखाऊंगा कि यहाँ पे देखिए ये जो मैसेज है दोस्तों इस प्रकार से पर्सनली मैसेज गए हुए हैं। अभी तक इनको यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं मिला है, लेकिन जल्द ही यहाँ पे ग्रीन टिक मिलेगा और उनको पर्सनली मैसेज जो है दोस्तों डिलीवर्ड हो जाएंगे। आप मुझ पर ट्रस्ट कीजिए, आपका नंबर सेव न होते हुए भी आपके WhatsApp के ब्रॉडकास्ट के मैसेज उन सामने वाले बंदों को हंड्रेड परसेंट डिलीवर्ड हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे अभी क्या कर लेता हूँ मैं, यहाँ पे रिस्टार्ट कर लेता हूँ एक बार WhatsApp को, तो ये जो मैसेज जो पेंडिंग दिखा रहा है सेंडिंग का, वो प्रॉब्लम भी यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे टिक जो है यहाँ पे आ जाएंगी। अब देखिए आई है, यहाँ पे टिक्स आई आ चुकी है, कहीं पे डबल टिक आई है, यहाँ पे देखिए डबल टिक आई हुई है, यहाँ पे भी डबल टिक आई हुई है, क्योंकि यहाँ पे इसने पर्सनली मैसेज यहाँ पे सेंड करके रखा हुआ है। अगर सामने वाले का मैसेज यहाँ पे नेट बंद होगा तो कदा यहाँ पे लगता है कि उनका नेट बंद होने की वजह से सिंगल टिक आ चुकी है, लेकिन घबराइए मत, आपका मैसेज हंड्रेड परसेंट डिलीवर्ड हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार के और टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।